Hey guys welcome back आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे lambda Function के बारे में। Lambda Function क्या होती है? Lambda Function एक एनोनमस फंक्शन होती है। एनोनमस फंक्शन क्या होती है? उसका कोई भी नाम नहीं होता और lambda Function को हम सिर्फ और सिर्फ एक ही लाइन में डिक्लेयर कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें फंक्शन बनानी है, हमें एक फंक्शन बनानी है जो कि तीन नंबर लेगा इनपुट में और आउटपुट क्या करेगा? आउटपुट करेगा उसका सम। तो हम यहाँ पे एक फंक्शन बनाते हैं नॉर्मल तरीके से पहले, डिफाइन ऐड थ्री, जिसमें हमें तीन इनपुट लेने हैं। तो तीन इनपुट का नाम रखता हूँ ए, बी और सी। ओके, और हमें रिटर्न क्या करवानी है? रिटर्न करवानी है A plus B plus C. तो क्या Python में सिर्फ और सिर्फ एक ही लाइन का फंक्शन बनाना सही है? जी नहीं, Python में फंक्शन बनाना सही नहीं है, क्योंकि Python में कोई भी फंक्शन अगर तीन से चार लाइन का हो तब वो फंक्शन सही माना जाता है। अगर हमें सिर्फ और सिर्फ एक या दो लाइन के फंक्शन बनाने हैं तो उसके लिए हम lambda Function बनाते हैं। तो अगर मान के चलिए मैंने अभी ये फंक्शन बनाया है और मैं इसे कॉल करता हूँ ऐड थ्री और इसमें मैं आर्ग्यूमेंट देता हूँ one comma two comma three. Okay, और मैं चाहूँ तो इसे प्रिंट करवा सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूँ और मैं अब सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास आउटपुट आ चुका है सिक्स। अगर हमें एक ही लाइन का फंक्शन बनाना हो, एक या दो लाइन का फंक्शन बनाना हो, तो हम lambda Function को बनाते हैं। तो हम इसी फंक्शन को lambda Function से बना के देखते हैं। Lambda Function बनाने का सिंटैक्स क्या है? सिंटैक्स है, सबसे पहले हमें लैम्डा लिखना पड़ता है और उसके बाद हमें जितना भी पैरामीटर देने हैं उसे पैरामीटर का लिस्ट पूरी देनी होती है। जैसे हम यहाँ पे तीन पैरामीटर दिए हैं तो हम यहाँ पे तीन पैरामीटर देंगे और उसके बाद हम कोलन लगाएंगे और कोलन के बाद हमें एक्सप्रेशन लिखना होता है जिसे हमें फंक्शन में अप्लाई करनी है। जैसे हमारे यहाँ पे एक्सप्रेशन हो गया A plus B plus C, तो ये होता है lambda expression का सिंटैक्स। तो हम lambda Function बनाते हैं लैम्डा, और लैम्डा के बाद हमें पैरामीटर लिस्ट देनी होती है। तो पैरामीटर है हमारा A comma B comma C. Okay, तो ये हमारा एक पैरामीटर हो गया और उसके बाद हमें एक्सप्रेशन देनी होती है कोलन लगा के। अब हम एक्सप्रेशन लिखेंगे। तो हमारा एक्सप्रेशन क्या है? हमारा expression A plus B plus C. तो हम यहाँ पे A plus B plus C डालेंगे तो हमारे ये फंक्शन तैयार है। तो हमारे ये फंक्शन का कोई भी नाम नहीं है। तो अगर हमें इसे कॉल करना हो तो कॉल करने के लिए अभी तो हमें यहाँ पे एक नाम देना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे x नाम के वेरिएबल में lambda Function को डिक्लेयर किए हैं और अब हम x को कॉल कर सकते हैं x, और x में डालता हूँ मैं one comma two comma three और मैं चाहूँ तो इसे प्रिंट करवाऊँ।
ओके और मैं इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास आउटपुट सेम टू सेम आ चुका है। तो यहाँ पे काम क्या हुआ है, सबसे पहले हम लैम्डा कीवर्ड यूज़ किए हैं और लैम्डा कीवर्ड यूज़ करने के बाद हम पैरामीटर का लिस्ट देते हैं, कितने हमें पैरामीटर चाहिए। तो हम यहाँ पे तीन पैरामीटर दिए हैं और उसके बाद हमें कोलन लगाना है और कोलन के बाद एक्सप्रेशन लिखना है कि हमें इसका रिजल्ट क्या चाहिए। तो हम यहाँ पे इसे एक्स वेरिएबल में स्टोर करवाए हैं और एक्स को कॉल किए हैं। हम रियल लाइफ वर्ल्ड में लैम्डा एक्सप्रेशन को किसी नेम में असाइन नहीं करते हैं। हम क्यों यूज़ करते हैं लैम्डा एक्सप्रेशन को? लैम्डा एक्सप्रेशन को हम बिल्ट इन फ़ंक्शन को जब यूज़ करते हैं तो उसके अंदर हम डिफाइन करते हैं लैम्डा एक्सप्रेशन। अभी आपको ये समझ नहीं आ रहा होगा। मैं आगे के वीडियोस में जब बिल्ट इन फ़ंक्शंस के बारे में और बताऊँगा, तब आपको लैम्डा एक्सप्रेशन क्लियर होगा। हम लैम्डा एक्सप्रेशन को बिल्ट इन फ़ंक्शन के साथ यूज़ करते हैं, जैसे फ़िल्टर के साथ यूज़ करते हैं, फ़िल्टर एक फ़ंक्शन है, ये सभी के साथ हम लैम्डा एक्सप्रेशन को यूज़ करते हैं। ये सभी आपको आगे के लेक्चर्स में पता चलेंगे। तो अभी आपको बस इतना ध्यान रखना है कि ये फ़ंक्शन एक ही लाइन में बनता है और उसका कोई भी नाम नहीं होता। जैसे हमारे पास ये फ़ंक्शन है, इस फ़ंक्शन का नाम है ऐड थ्री। तो अगर हम ऐड थ्री को कॉल करेंगे तभी जाके ये फ़ंक्शन कॉल होगा, लेकिन हमारे इस फ़ंक्शन का कोई भी नाम नहीं है। इसका नाम आप सोच रहे होंगे एक्स है, पर इसका कोई भी असली नाम नहीं है। अगर मैं इसे प्रूफ करूँ कि लैम्डा एक्सप्रेशन के कोई भी नाम नहीं होता तो मैं उसे कैसे कर सकता हूँ? मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूँ। सबसे पहले मैं इसे अनकमेंट करता हूँ इशारों को, और मैं यहाँ पे इसे भी कमेंट करता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, मैं इस फ़ंक्शन को कॉल करूँगा, लेकिन फ़ंक्शन को कॉल नहीं करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ फ़ंक्शन के नाम को कॉल करूँगा। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ऐड थ्री लिखा और यहाँ पे मैं करली ब्रेसेस नहीं लगाया तो आप देखिए हमारे पास क्या आउटपुट आएगी। अगर मैं इसे प्रिंट करवाऊँ तो ये देखिए हमारे पास एक फ़ंक्शन का लोकेशन प्रिंट हुआ है। हमारा इस लोकेशन में हमारा ये फ़ंक्शन डिफाइन है और हमारे यहाँ पे फ़ंक्शन का नाम भी दिया हुआ है। हमारा फ़ंक्शन का नाम है ऐड थ्री। तो ये देखिए हमारे लिखा हुआ है फ़ंक्शन ऐड थ्री एट इतना, इसका मतलब function add three memory location में है ये। और अब मैं अगर लैम्डा एक्सप्रेशन वाले फ़ंक्शन को कॉल करूँ और उसमें भी कोई आर्ग्यूमेंट ना पास करूँ, मैं बिना ब्रैकेट के अगर प्रिंट करवाऊँ एक्स को और मैं अब सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास पहले वाले फ़ंक्शन का नाम भी है और उसका लोकेशन है, और सेकंड वाले फ़ंक्शन का नाम नहीं है। हमारे यहाँ पे लिखा हुआ है नाम के बदले लैम्डा और यहाँ पे उसका लोकेशन दिया हुआ है। तो ये डिफरेंस होता है लैम्डा एक्सप्रेशन में और नॉर्मल फ़ंक्शन में। हम लैम्डा एक्सप्रेशन में एक एक लाइन में फ़ंक्शन डिफाइन कर लेते हैं और हम वो फ़ंक्शन किसी और फ़ंक्शन के अंदर यूज़ करते हैं। अब मैं एक और एग्जांपल आपको देता हूँ। अगर मान के चलिए हमें अगर प्रिंट करवानी है स्क्वायर ऑफ अ नंबर, तो हम उसके लिए नॉर्मल फ़ंक्शन कैसे डिफाइन करेंगे? हम नॉर्मल फ़ंक्शन डिफाइन करेंगे डी ई एफ, और मैं इसका स्क्वायर नाम का फ़ंक्शन बनाता हूँ और वो फ़ंक्शन क्या लेगा, हमारा एक नंबर लेगा और मैं उसको रिटर्न करवाता हूँ मल्टीप्लिकेशन ऑफ नम। अगर मैं सिंपली ये करवाऊँ और अगर मैं यहाँ पे कॉल करूँ स्क्वायर को और स्क्वायर में नंबर पास करता हूँ मैं सिक्स और मैं इसे प्रिंट करवाऊँ।
तो ये देखिए हमारा सिक्स का स्क्वायर प्रिंट हो चुका है थर्टी सिक्स। और यही काम मैं अब lambda Function से करूं तो lambda Function से वो मैं कैसे करूंगा, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा लैम्डा, और लैम्डा के बाद हमें पैरामीटर का लिस्ट देना होगा। तो पैरामीटर क्या हमारा नम है, और नम के बाद हम यहाँ पे कोलन लगाएंगे, कोलन लगाना ज़रूरी है, और कोलन के बाद हमें एक्सप्रेशन लिखना होता है। हमारे यहाँ पे एक्सप्रेशन क्या है, हमारे यहाँ पे एक्सप्रेशन है नम इंटू नम। अब मैं इस lambda Function को किसी वेरिएबल में असाइन करता हूँ, तो उस वेरिएबल का नाम भी मैं x दे देता हूँ, और अब मैं x को कॉल करूँ और यहाँ पे मैं पास करूँ टू और मैं इसे प्रिंट करवाऊँ, तो ये देखिए हमारा टू का स्क्वायर हो चुका है फोर। और यहाँ पे मैं अगर कुछ और डालूँ, एट डालूँ और मैं अब सेव करके रन करूँ तो एट का स्क्वायर हो चुका है सिक्सटी फोर। तो ऐसे हम lambda Function को डिक्लेयर करते हैं। I hope आपको lambda Function समझ में आया होगा। और lambda Function का जो असली यूज़ है उसे मैं आपको जब बिल्ट इन फंक्शंस का टॉपिक पढ़ेंगे तब आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा। और अगले वीडियोज़ में हम बात करेंगे कि हम lambda Function के अंदर if else statement कैसे लगा सकते हैं। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.